तो दोस्तों इस वीडियो में आपसे मैं BCom Taxation course के बारे में आपसे मैं इस वीडियो में डिस्कस करने वाला हूं। तो आपका स्वागत है दोस्तों मेरे इस चैनल में। तो आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें क्योंकि आपको इस वीडियो के माध्यम से काफ़ी अच्छी जानकारी आपको प्राप्त हो जाएगी। और आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और भी काफ़ी सारे कोर्सेज के बारे में भी वीडियोस मिल जाएंगी। आप इस वीडियो के ख़त्म होने के बाद उन वीडियोस को भी ज़रूर देखिएगा। तो चलिए अब हम अपनी इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो अगर आपसे मैं BCom Taxation course के बारे में आपसे मैं डिस्कस करूं तो, तो यह कोर्स एक अंडर ग्रेजुएट लेवल की डिग्री का कोर्स होता है। तो यह कोर्स तीन वर्ष का कोर्स होता है जिसमें कुल छः सेमेस्टर होते हैं। तो BCom Taxation का एक ऐसा कोर्स है जिसमें आपको कॉमर्स और टैक्सेशन के जो कंसेप्ट्स होते हैं वो आपको स्टडी करवाए जाते हैं। इस कोर्स के माध्यम से स्टूडेंट्स को tax laws, income tax, GST और अदर फाइनेंशियल रेगुलेशंस के बारे में भी स्टूडेंट को पढ़ाया जाता है। यह कोर्स उन लोगों के लिए है जो अकाउंटिंग, फाइनेंस और टैक्सेशन में अपना करियर बनाना चाहते हैं। इसमें आपको प्रैक्टिकल नॉलेज भी मिलती है जिससे आप टैक्स प्लानिंग और कॉम्प्लायंस में एक्सपर्ट बन सकते हैं। BCom Taxation course के दौरान आपको ये भी सिखाया जाता है कि कैसे फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स तैयार की जाती हैं, टैक्स लॉज के तहत लीगल कॉम्प्लायंस आखिर कैसे किए जाते हैं और साथ में बिजनेस ऑर्गेनाइजेशंस के फाइनेंशियल एस्पेक्ट्स को समझने में भी मदद मिलती है। इसके अलावा आपको अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर का भी यूज़ करना सिखाया जाता है जो आपके फ्यूचर में टैक्स रिलेटेड टास्क को आसान बना देता है। और दोस्तों अगर आप इस प्रकार की फील्ड में अगर आप इंटरेस्ट रखते हो तब तो आपको जय कोर्स आपको जरूर करना चाहिए। अभी आपसे मैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं कि जिन्हें आप इस कोर्स में आखिर किस प्रकार से एडमिशन ले सकते हो। तो इस कोर्स में आपको एडमिशन लेने के लिए दोस्तों आपको जो 12th की जो क्लास है उसे आपको पास करनी पड़ेगी। आपको जो 12th की जो क्लास है उसे आपको 50% मार्क्स से ज़्यादा आपको पास करनी पड़ेगी। पर ज़्यादातर यूनिवर्सिटीज़ और जो कॉलेजेस होते हैं वो उन स्टूडेंट्स को प्रेफर करते हैं जिन स्टूडेंट्स ने 12th की क्लास कॉमर्स की स्ट्रीम से पास की होती है। और साथ में दोस्तों मैं आपको ये भी बताना चाहता हूँ कि काफ़ी सारी यूनिवर्सिटीज़ का जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है इस कोर्स के रिगार्डिंग बहुत डिफरेंट भी हो सकता है। अभी आपसे मैं जॉब प्रोफाइल्स के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूँ कि जिन्हें अगर आप इस कोर्स को पूरा कर लेते हो आपको किस प्रकार की जॉब मिल सकती है। तो दोस्तों आप टैक्स स्पेशलिस्ट बन सकते हो, आप सीनियर टैक्स मैनेजर बन सकते हो, आप स्टॉक ब्रोकर बन सकते हो, आप टैक्स कंसल्टेंट बन सकते हो, आप टैक्स एनालिस्ट बन सकते हो। इसके अलावा दोस्तों आप जो टैक्स ऑडिटर की जो जॉब है उससे भी आप हासिल कर सकते हो। तो जैसा आपकी पर्सनल स्किल और नॉलेज के ऊपर डिपेंड करता है कि आपको कौन से सेक्टर में आपको जॉब मिल सकती है।
अभी आपसे मैं सिलेबस के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूँ यानी आप इस कोर्स में आखिर किस प्रकार का जो सिलेबस होता है उसे आप स्टडी करते हो। तो इस कोर्स में आप business mathematics, Indian tax systems, income tax procedures and practices etcetera जो टॉपिक्स और जो सब्जेक्ट्स होते हैं वो आप इस कोर्स के माध्यम से दोस्तों आप स्टडी करते हो। इसके साथ और भी काफ़ी सारे सब्जेक्ट्स होते हैं जो आपको इस कोर्स के माध्यम से दोस्तों आपको स्टडी करवाए जाते हैं। और साथ में दोस्तों मैं आपको ये भी बताना चाहता हूँ कि काफ़ी सारी यूनिवर्सिटीज़ और कॉलेजेस के सिलेबस के हिसाब से जह जो सब्जेक्ट हैं वो डिफरेंट भी हो सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में मैंने आपसे BCom Taxation course के बारे में आपसे मैंने इस वीडियो में डिस्कस किया है। मुझे लगता है कि आपको इस वीडियो के माध्यम से काफ़ी अच्छी जानकारी आपको प्राप्त हुई होगी। और अगर आपको किसी भी प्रकार का कोई डाउट है तो दोस्तों आप नीचे मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हो, नहीं तो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और भी काफ़ी सारे कोर्सेज के बारे में भी वीडियोस मिल जाएंगी, आप उन्हें भी एक बार जाकर जरूर देख सकते हो। तो अंत में दोस्तों अभी आपको यह वीडियो कैसी लगी? अगर आपको यह वीडियो पसंद आई है तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हो और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। धन्यवाद।